Hello dear students, कैसे हैं आप लोग? होप आप सभी लोग फिट एंड फाइन होंगे। मैं शिवानी भारद्वाज वेलकम करती हूं आपका अपने channel Disha computer shorthand classes में, जहां पर मैं आपके लिए अपलोड करती हूं shorthand से related smart outline, advance outline and multi more videos which are help in your shorthand studies. So आज का जो हमारा वीडियो है जिस पे हम वर्क करने वाले हैं, ये एक बुक एक्सरसाइज है जहां पर हम एक्सरसाइज 79 पर वर्क करेंगे। इसमें पब्लिक जो रिलेटेड कंपनीज होती हैं उनसे रिलेटेड वर्ड्स आपके यहाँ पर आएंगे और एक तरह से अकाउंटिंग के भी कुछ वर्ड्स यहाँ पर आएंगे। तो कोशिश कीजिए उन वर्ड्स को समझने की और उनको किस तरह से शॉर्ट लिखना है इसकी, ताकि जब भी आप किसी पर्टिकुलर डिपार्टमेंटल DICTATION को मैनेज करें और वहाँ पर इस तरह के शब्द आएँ तो आप बहुत ही आसानी से उनको लिख, पढ़ और समझ पाएँ, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी कंसेप्ट होता है। लिखने से ज़्यादा ज़रूरी है पढ़ना। आप जो भी लिखें उसको उतना ही पढ़ भी पाएँ तो आपकी shorthand तब अच्छी मानी जाती है। तो इसलिए आप स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें समझिए, देखिए और उनको फॉलो कीजिए ताकि आपकी shorthand भी आपके लिए कॉन्फिडेंस लेवल मेंटेन कर सके। तो चलिए, मैं शिवानी भारद्वाज वेलकम करती हूँ आपका इस नए वीडियो में। देखिए यहाँ पर जो पहला वर्ड है वो है किसी। तो कैसे लिखा हमने? किसी का शब्द चिन्ह है हमारा, उसी से बनाए किसी public limited company, limitation company, इसको हम पूरा कंबाइन कर देंगे। पब्लिक के लिए पा लिया, लिमिटेशन के लिए ला लिया और टा लिया, और कंपनी के लिए का लिया। पब्लिक लिमिटेशन कंपनी को खोलने के लिए रजिस्ट्रार, तो रजिस्ट्रार टा में रा का हुक लगाया यहाँ पर, के दफ्तर में मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन, तो ये ये भी हम पूरा कंबाइन करके बनाएंगे। तो कैसे लिखा हमने? मा र मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन, शन का हुक लगाया है, ये जो एक बहुत इंपॉर्टेंट हुक है। अगर हम इंग्लिश shorthand की बात करते हैं तो वहां पर ये हुक बहुत ज़्यादा यूज होता है। और आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन, तो आर्टिकल्स आर के लिए बनाया, कल, ठीक है, एसोसिएशन, ये वही ये शब्द जो यहाँ पर यूज किया था वही हमने यहाँ भी यूज किया है। तो आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन लिखना है, दाखिल करना पड़ता है, तो लिखा दा में खा का हुक, करना पड़ता है, और उनके मंजूर होने पर पब्लिक से, तो पब्लिक से उसके शेयर खरीदने को कहा जाता है। कंपनी, तो कंपनी चूंकि सिंगल वर्ड आ रहा है तो हम यहाँ पर पूरा लिखेंगे, ना कि इसका कोई शॉर्ट फॉर्म बनाएंगे। तो हमने लिखा कंपनी खोलने वालों को, तो लिखा हमने खोलने वालों को प्रमोटर्स और संचालकों को डायरेक्टर्स, ये फिक्स वर्ड है, कहते हैं। जितने रुपए तक यह अपने शेयर को बेच सकते हैं, कंबाइन कर दिया, उसे ऑथराइज्ड, तो ऑथराइज्ड का फिक्स वर्ड बनाएंगे हम, ऑथराइज्ड कैपिटल के लिए का की व्यंजन रेखा, जितने रुपए का पब्लिक खरीदती है उसे सब्सक्राइब, तो प्लीज आप भी सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, तो उसे सब्सक्राइब कैपिटल, आप भी मेरी कैपिटल ही हो। और खरीदे शेयरों का जितना रुपया वह कंपनी को दे चुकते हैं उसे पेड अप, तो यहाँ पर हमने लिखा है कंपनी को दे चुकते हैं उसे पेड अप कैपिटल कहते हैं, पूर्ण विराम। कंपनी के प्रोस्पेक्ट तथा आमदनी का जमा खर्च बैलेंस शीट, तो बा में ला का हुक शर्ट और टा, बैलेंस शीट तथा बोनस ऐसे भी लिख सकते हैं या फिर पूरा बोनस आदि की रकम, तो हमने लिखा बोनस आदि की रकम, राको का के लिए छोटा कर दिया माँ, को देखकर यह कहा जा सकता है, तो देखकर यह कहा जा सकता है कि ये पूरा यहाँ से लेके हमने यहाँ तक कंबाइन कर दिया। तो देखकर कहा जा सकता है कि लेन देन के मामलों में कंपनी की क्या हालत है, उसकी फाइनेंशियल कंडीशन, तो कन के लिए ये उपसर्ग लगाया और शन का हो, कंडीशन का बगैर पूरा हाल जाने हुए रुपया ना जमा करना चाहिए। यहीं पर मैंने इसको कंबाइन कर दिया, ना जमा करना चाहिए, क्योंकि अक्सर ये कंपनियां टूट जाती हैं और लिक्विडेशन, तो देखिए लाखों का के लिए लिक्विडेशन में ले ली जाती हैं। इन कंपनियों की आमदनी, तो ये आमदनी का हो गया, पर इनकम टैक्स, सुपर टैक्स और कभी-कभी एक्सेस, यहाँ पर ये हल्का सा एक्सेस प्रॉफिट टैक्स भी देना पड़ता है। पूर्ण विराम। जान बीमा एग्जामिनेशन, तो हमने लिखा एग्जामिनेशन, तो यहाँ पर एग्जामिनेशन के पश्चात किसी इंश्योरेंस कंपनी में कराकर लाइफ पॉलिसी ले सकते हैं। उसके लिए कंबाइन कर देंगे हम, उसके लिए प्रीमियम देना पड़ेगा। पड़ेगा के लिए बाकी व्यंजन रेखा से इसको कट कर देंगे तो पड़ेगा का शब्द डिफाइन हो जाता है। shorthand की ये Dictation Exercise 79 की है, जिसकी कि स्मार्ट आउटलाइन मैं आपको प्रोवाइड कर चुकी हूँ। अब मैं इस पूरी shorthand को आपको डिक्टेट करने वाली हूँ और इसको एक अच्छे फॉर्मेट में लिखिएगा ताकि आप कॉन्फिडेंटली ले स्टार्ट। किसी पब्लिक लिमिटेशन कंपनी को खोलने के लिए रजिस्ट्रार के दफ्तर में मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन और आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन दाखिल करना पड़ता है और उनके मंजूर होने पर पब्लिक से उसके शेयर खरीदने को कहा जाता है। कंपनी खोलने वालों को प्रमोटर्स और संचालकों को डायरेक्टर्स कहते हैं। जितने रुपए तक वह अपने शेयरों को बेच सकते हैं उसे ऑथराइज्ड कैपिटल, जितने रुपए का पब्लिक खरीदती है उसे सब्सक्राइब्ड कैपिटल और खरीदे शेयरों का जितना रुपया वह कंपनी को दे चुकती है उसे पेड अप कैपिटल कहते हैं। कंपनी के प्रॉस्पेक्ट, आमदनी का जमा खर्च, बैलेंस शीट तथा बोनस आदि की रकम को देखकर कहा जा सकता है कि लेन देन के मामलों में कंपनी की क्या हालत है, उसकी फाइनेंशियल कंडीशन का बगैर पूरा हाल जाने हुए रुपया ना जमा करना चाहिए, क्योंकि अक्सर ये कंपनियाँ टूट जाती हैं और लिक्विडेशन में ले ली जाती हैं। इन कंपनियों की आमदनी पर इनकम टैक्स, सुपर टैक्स और कभी-कभी एक्सेस प्रॉफिट टैक्स भी देना पड़ता है। जान बीमा मेडिकल एग्जामिनेशन के पश्चात किसी इंश्योरेंस कंपनी में कराकर लाइफ पॉलिसी ले सकते हैं। उसके लिए प्रीमियम देना पड़ेगा। कैसी रही आपकी ये DICTAION? DICTAION में बेसिकली शेयर मार्केट एंड आपका पॉलिसी बाज़ार से रिलेटेड वर्ड्स आए थे, जो कि आपके पर्टिकुलर डिपार्टमेंट वाइज स्ट्रोक्स थे। तो अगर आप इनकी प्रॉपर प्रैक्टिस करेंगे तो आपकी DICTAION भी अच्छी जाएगी और आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी अच्छा जाएगा। DICTAION को लिखने में या फिर shorthand को पढ़ने में किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आती है तो आप ज़रूर बताइएगा, मैं उसका सोल्यूशन आपको प्रोवाइड करूँगी। होप ये वीडियो आपकी shorthand स्पीड में इंक्रीज़ करेगा और आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपकी स्पीड के लिए हेल्पफुल रहा है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। अगर आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो thank you for that. Keep learning, keep watching, stay connecting. Have a good day.